नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे शेयर के बारे में दोस्तों जो मुझे पसंद नहीं है। पसंद नहीं है मुझे, इसका मतलब ये नहीं है कि ये जो शेयर है वो बर्बाद हो गए हैं या ख़राब हो गए हैं या आने वाले टाइम में जो है रिटर्न नहीं देंगे। इसका मतलब ये है कि इनके जो कुछ कंपनियों के अल्टरनेट हैं मार्केट में और कुछ कंपनियाँ जो है फंडामेंटल मुझे अच्छी नहीं लगती। तो पहले शेयर की तरफ मैं लेना लेकर चलता हूँ। पहला जो शेयर है वो है हिंदुस्तान यूनिलीवर। इसकी अगर बात करें तो फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर है और अच्छा खासा इस कंपनी ने जो है रिटर्न बना करके दिया है। इसके कंपेयर में जो है दूसरी कंपनी की बात करेंगे, उससे पहले इसके कंपाउंडिंग की बात कर लेते हैं। कंपाउंडिंग जो है लास्ट दस सालों की बीस परसेंट के साथ ग्रो कर रहा है, पाँच साल का बाईस परसेंट और तीन साल का दस परसेंट और एक साल की कंपाउंडिंग की बात करें तो चार परसेंट की माइनस कंपाउंडिंग के साथ सी के साथ ये जो है ग्रो कर रहा है। यदि इसके अल्टरनेट की बात करें दोस्तों, क्योंकि ये कंपनी जो है फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, लेकिन दूसरी जो कंपनी है वो है हिंदुस्तान फूड लिमिटेड। मुझे ये कंपनी ज़्यादा पसंद है क्योंकि इसके आने वाले टाइम में जो है अच्छे खासे रिटर्न बना करके देगी ये कंपनी। और हिंदुस्तान यूनिलीवर के जितने भी प्रोडक्ट है उनमें जो है सिर्फ वो लेबल लगाता है और प्रोडक्ट किसके होते हैं, प्रोडक्ट होते हैं हिंदुस्तान फूड के, जिनके ऊपर हिंदुस्तान यूनिलीवर अपना लेबल लगा के, के आगे जो मार्केट है उनमें सेल करता है। तो मुझे इसीलिए ये जो है ये कंपनी पसंद है, इसीलिए जो है मैं अपनी होल्डिंग जो है हिंदुस्तान फूड लिमिटेड में बना रहा हूँ, ठीक है। और आने वाले टाइम में जो है अपनी एवरेज बढ़ाता जाऊँगा और पैसे जो है इसी में सिर्फ बाय करूँगा नए जो है क्वांटिटी। यदि बात करें इसके कस्टमर की, पार्टनर की, तो पहला जो है Tata consumer product, Marico, Godrej, GSK, Himalaya, Gabor, Wipro, Bombay Saving, PepsiCo, ऐसी ऐसी बहुत सारी कंपनी आपको देखने को मिलेगी जो हिंदुस्तान फूड की जो है क्लाइंट है या पार्टनर है, ठीक है। आने वाले टाइम में अच्छा खासा ये कंपनी करेगी और पिछले कुछ सालों में जो है हाई कंपाउंडिंग के साथ, हाई सीएजीआर के साथ ग्रो कर रही है ये कंपनी। नेक्स्ट शेयर की तरफ मैं लेकर के चलाऊंगा। अगला जो शेयर है वो है H D F C A M C, H D F C asset management company. यदि जो है H D F C A M C की बात करें तो ये जो म्यूचुअल फंड होते हैं उनको हैंडल करने का काम है H D F C A M C का, ठीक है। जैसे जैसे पैसे जो है एच डी एफ सी के म्यूचुअल फंड में आएगा वैसे वैसे इस कंपनी को ग्रोथ देखने को मिलेगा। यदि इसके बात करें क्यों पसंद नहीं है, तो एक तो इसका जो है रिटर्न कई सालों से जो है अच्छा खासा ये कंपनी नहीं कर रही। इसके बावजूद जो यदि आप देखोगे इसके पॉजिटिव पॉइंट बहुत सारे देखने को मिलेंगे। प्रॉफिट ग्रोथ 22% की है, लेकिन रिटर्न मुझे अच्छा नहीं लगता। इसी के साथ सेल्स ग्रोथ की बात करें 8% की जो है कम हुई है और इसके जो प्रमोटर होल्डिंग है वो भी कम हुई है इस कंपनी की।
आने वाले टाइम की अगर बात करें तो इसके कंपटीटर बहुत सारे हैं मार्केट में, इसीलिए जो है इस कंपनी को अच्छा खासा जो है प्रॉफिट नहीं मिलेगा आने वाले टाइम में, इसलिए मुझे जो है ये कंपनी पसंद नहीं है। यदि आपको पसंद है तो इसके जो है फंडामेंटल चेक कर कीजिए और कैसा ये परफॉर्म कर रही है क्वार्टरली और ईयरली, उसके अकॉर्डिंग अपना डिसीजन खुद लेकर इसमें अपनी होल्डिंग बना सकते हैं। मुझे ये जो कंपनी है वो पसंद नहीं है। नेक्स्ट शेयर की अगर बात करें तो अगला जो शेयर है वो है H D F C A M C, sorry H D F C bank. इसकी अगर बात करें तो ये जो बैंक है प्राइवेट सेक्टर का मार्केट लीडर जो है बैंक है। यदि बात करें कंपाउंडिंग की, 10 साल की 20 परसेंट की कंपाउंडिंग, 5 साल की 18 परसेंट की, 3 साल की 12 परसेंट की और एक साल की जो कंपाउंडिंग है वो 5 परसेंट की कंपाउंडिंग के साथ जो है ये स्टॉक ग्रो कर रहा है, जो कि मुझे जो है ये इतनी कंपाउंडिंग मुझे पसंद नहीं है क्योंकि बहुत कम कंपाउंडिंग लगती है मुझे 20 परसेंट। इसी के कंपेयर में यदि आप जाओगे तो मैंने जो लिया है H D F C bank की जगह पे लिया है बजाज फाइनेंस, जो कि सुपर डुपर सी ए जी आर के साथ जो है ग्रो कर रहा है। इसकी सी ए जी आर मैं दिखा देता हूँ बजाज फाइनेंस की। यदि सी ए जी आर आप देखोगे तो 10 साल की अट्ठावन परसेंट की, 5 साल की सैंतालीस परसेंट की, 3 साल की इकतालीस परसेंट की और लास्ट साल की 2021 की भी इकतालीस परसेंट की कंपाउंडिंग के साथ सी ए जी आर के साथ ये जो स्टॉक है वो ग्रो कर रहा है। तो मुझे बैंकिंग सेक्टर और फाइनेंस सेक्टर में जो है मैंने फाइनेंस सेक्टर को तवज्जो दिया है और बजाज फाइनेंस को मैंने जो है अपनी होल्डिंग में रखा है। यदि बात करें इसके रिजर्व की तो अच्छे खासे रिजर्व भी मिलने देखने को मिलेंगे। अड़तीस हज़ार करोड़ के इसके पास रिजर्व में पैसे हैं और होल्डिंग भी ठीक ठाक देखने को मिलेगी। छप्पन छप्पन परसेंट की प्रमोटर की होल्डिंग है। यदि नेक्स्ट शेयर की बात करें तो अगला जो शेयर है वो है मारुति सुजुकी इंडिया। मुझे ये शेयर भी पसंद नहीं है, ऑटो सेक्टर का कोई भी शेयर मुझे पसंद नहीं है क्योंकि इनका जो रिटर्न है वो मुझे अच्छा खासा नहीं लगता। ठीक है, आने वाले टाइम की बात करें तो ठीक है, ये अच्छी खासी करेगी कंपनी क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल में जो है अच्छा खासा क्रेज आने वाला है। और मारुति मारुति सुजुकी की बात करें तो हर सेक्टर में, हर मतलब व्हीकल में ये मार्क लीडर ही रहती है हर सेक्टर में। ठीक है, यदि बात करें 10 साल की कंपाउंडिंग 22 परसेंट की, उसके बाद जो कंपाउंडिंग है बहुत कम देखने को मिलेगी मारुति सुजुकी की। इसी की कंपैरिजन में जो एक स्टॉक है दोस्तों वो है मिंडा इंडस्ट्रीज़। इसको मैंने इसलिए लिया है क्योंकि इसके जो क्लाइंट्स हैं बड़ी बड़ी कंपनियां देखने को मिलेंगी। कंपनियों की तरफ मैं लेकर के चलता हूँ, सभी कंपनियां मैं दिखा देता हूँ एक बार कि इस कंपनी की जो है जो क्लाइंट है वो कौन सी कौन सी कंपनी है। यदि बात करें मिंडा इंडस्ट्री की तो ये जो है कंपोनेंट बनाती है फोर व्हीलर, टू व्हीलर और ऑफ रोड जो जेसीबी वगैरह होती है उन क्रेन्स की जो कंपोनेंट है वो बनाती है। यदि बात करें इनके क्लाइंट तो Bajaj, BMW, Honda, Hero, KTM, Mahindra, Piaggio, Royal Enfield, TVS, Suzuki, Yamaha जैसी हर मतलब जितनी भी मार्केट में टॉप कंपनी है, वो सभी इस कंपनी की क्लाइंट है और इनसे जो है प्रोडक्ट या पार्ट बोल सकते हैं, इनसे परचेज करती है और फिर असेंबल करती है। तो जितना प्रॉफिट होगा दोस्तों, हर एक कंपनी का जि, जितना भी प्रॉफिट होगा, इसको भी मतलब उतना ही प्रॉफिट ग्रो होगा इस कंपनी का, मिंडा इंडस्ट्री का। यदि इसकी बात करें तो अच्छा खासा जो है इसका सी ए जी आर कंपाउंडिंग है। आने वाले टाइम में जो है अच्छा खासा ये कंपनी भी आपको करके देगी। यदि बात करें इसकी तो मैं लेकर के चलता हूँ फंडामेंटल की तरफ, तो मिंडा इंडस्ट्री के फंडामेंटल देख लेते हैं, देखेंगे कि इसके कितनी स्ट्रॉन्ग ये कंपनी है, ठीक है। अब मैं लेकर के चलता हूँ फंडामेंटल की तरफ। यदि पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट की बात करें, इसकी जो सेल्स ग्रोथ है लास्ट दस साल की तेईस परसेंट की है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। यदि क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें तो वो भी अच्छे आ रहे हैं। इसी के मुकाबले में अब हम देख लेते हैं कि रिजल्ट कैसी दे रही है कंपनी। 2018 से 2021 के रिजल्ट देखेंगे तो 2018 में आप देखोगे तो नेट प्रॉफिट 310 करोड़ के, उसके बाद दो सौ छियासी करोड़ के, उसके बाद 155 करोड़ के, उसके बाद 207 करोड़ के जो है नेट प्रॉफिट हुए देखने को मिले, ठीक है। अच्छे खासे ठीक ठाक जो है प्रॉफिट हो रहे हैं। यदि सेल्स ग्रोथ की बात करोगे तो लगातार इनकी जो है सेल्स बढ़ रही है, ठीक है। इसी के कंपेयर में यदि कंपाउंडिंग की अगर बात करें, हाई सी के साथ जो है ये स्टॉक कंपाउंडिंग दे रहा है। दस साल की सत्तावन परसेंट की है, पाँच साल की चौवन परसेंट की है, तीन साल की बावन परसेंट की, एक साल की एक सौ नौ परसेंट की कंपाउंडिंग इस स्टॉक ने जो है मिंडा इंडस्ट्री ने बना करके दी है। यदि बात करें रिजर्व की तो एक बार रिजर्व की तरफ मैं लेकर के चलता हूँ। इस कंपनी के पास जो रिजर्व में पैसे है वो तीन हज़ार एक सौ इक्कीस करोड़ के रिजर्व है। इसी के मुकाबले में कर्ज आठ सौ सात करोड़ का, जो कि रिजर्व के मुकाबले में काफ़ी कम है, तो एक, एक पॉजिटिव पॉइंट ये भी बन जाता है मिंडा इंडस्ट्री के लिए। यदि बात करें प्रमोटर की होल्डिंग की तो सिक्सटी सेवन परसेंट, सड़सठ परसेंट की होल्डिंग है प्रमोटर की, एफ I की नौ परसेंट की, डी I की तेरह परसेंट की और पब्लिक की नौ परसेंट की होल्डिंग है मिंडा इंडस्ट्री में। तो मुझे व्हीकल जो ऑटो सेक्टर की बात करें तो मुझे मिंडा इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा पसंद है। और यदि बात करें नेक्स्ट शेयर की तो अगला जो शेयर है वो S B I card and payment services. मुझे ये स्टॉक बिल्कुल भी पसंद नहीं है। आपको, आपको यदि पसंद है तो क्वार्टरली रिजल्ट देखिए, फंडामेंटल चेक कीजिए, उसके बाद जो है इसमें होल्डिंग बनाइए। यदि आने वाले टाइम की अगर बात करें तो मुझे नहीं लगता कि अच्छा खासा ये शेयर जो है करेगा। और इसकी यदि पिछले सालों की बात करें तो ठीक ठाक ये ग्रो कर रही है कंपनी, अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं, प्रॉफिट भी इसके लगातार ग्रो होते हुए मिलेंगे, ठीक है। इसी के कंपेयर में यदि कंपाउंडिंग देखोगे, सी जी आर देखोगे तो लास्ट एक साल की माइनस तेरह परसेंट की कंपाउंडिंग के साथ जो है ये स्टॉक ग्रो कर रहा है। रिजर्व की बात कर लेते हैं तो रिजर्व जो है छः हज़ार करोड़ की इसके पास रिजर्व है और इसके ऊपर जो कर्ज है वो उन्नीस हज़ार करोड़ का, जो कि एक नेगेटिव पॉइंट हो जाता है किसी भी कंपनी के लिए, क्योंकि सेविंग में छः हज़ार है और कर्ज जो है उन्नीस हज़ार का है, जो कि एक बहुत बड़ी जो नेगेटिव पॉइंट है। यदि बात करें होल्डिंग की तो होल्डिंग दिखा देता हूं तो 69% की होल्डिंग है प्रमोटर की, एफ I की 10% की, डी I की 11% की और पब्लिक की 8% की होल्डिंग है। S B sorry S B I card and payment में। तो ये थे शेयर कुछ जिनके अल्टरनेट मैंने बताए। हिंदुस्तान यूनिलीवर के जो अल्टरनेट है वो हिंदुस्तान फ़ूड है, ठीक है। और मैंने जो H D F C A M C की बात करें तो इसे ये मुझे जो है ये स्टॉक पसंद नहीं है। H D F C bank की बात करें तो इसकी जगह पे मैंने बजाज फाइनेंस को जो है प्रेफर किया है। और यदि व्हीकल सेक्टर की बात करें, ऑटो सेक्टर की बात करें तो मुझे जो है मिंडा इंडस्ट्री पसंद है, ठीक है। कोई दूसरी जो है मारुति सुजुकी जैसी मतलब कंपनियां पसंद नहीं है। उसी के मुकाबले में एसबीआई की बात करें तो एसबीआई भी ठीक ठाक है, आने वाले टाइम में जो है मुझे नहीं लगता कुछ अच्छा परफॉर्म कर पाएगा। तो ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.